तो इस प्लेलिस्ट के लास्ट कुछ वीडियोस में हम लोगों ने Radioactivity में थोड़ा डिटेल में बात किया कि Radioactivity क्या होती है, उसको अलग अलग नज़रिए से देखने की कोशिश की। For example half life period देखा हमने, हमने देखा कि भाई Radioactivity के यूजेस कहाँ पे, फॉर एग्जांपल कार्बन डेटिंग की बात की हमने। आज हम Radioactivity में जो सामान बाहर आता है, जो माल बाहर आता है, Alpha Beta गामा, इन तीनों को थोड़ा डिटेल में देखने वाले हैं। तो हमने अब तो देखा हुआ है कि भाई कुछ अनस्टेबल न्यूक्लियाई स्टेबल होने के लिए या तो कुछ पार्टिकल्स एमिट करते हैं या फिर high energy electromagnetic waves emit करते हैं, दोनों एमिट करते हैं। और इस फिनोमेना को क्या बोलते हैं हम लोग, Radioactivity बोलते हैं। बाद में पता चला कि भाई पार्टिकल्स में आपके पास अल्फा पार्टिकल्स बाहर आते हैं और Beta पार्टिकल्स बाहर आते हैं, और हाई एनर्जी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में आपके पास गामा रेज बाहर आती हैं। तो आज हम इन तीनों को तीनों को देखेंगे डिटेल में थोड़ा। तो आप में से काफ़ी लोग मेरे को पूछते हो कि मेरे को कॉन्टैक्ट करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है। तो आजकल मैं इंस्टाग्राम पे काफ़ी एक्टिव हो रहा हूँ, आप मेरे को मैसेज कीजिए प्लीज़, वहाँ पे मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई करने की। तो पहली बात करते हैं हम लोग Alpha Decay की। तो Alpha Decay में एक अल्फा पार्टिकल वो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियर एमिट करता है, वो बाहर आता है। कॉन्सेप्ट सिंपल सा है, सदियों से आपने पढ़ा होगा, लेकिन अगर आप सच में सोचो तो हैरान परेशान करने वाला आइडिया है। Alpha Decay में आपका जो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियर, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यूरेनियम है, ये एक अल्फा पार्टिकल जो हीलियम का न्यूक्लियस होता है वो एमिट करता है। तो ये हीलियम का न्यूक्लियस आपका अल्फा पार्टिकल है। तो Alpha Decay में आपका जो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियर है वो अल्फा पार्टिकल हीलियम का न्यूक्लियर एमिट करेगा, लेकिन उसके साथ साथ वो एक अलग डिफरेंट न्यूक्लियर में कन्वर्ट हो जाएगा, डिफरेंट एलिमेंट बन जाएगा। यूरेनियम का वो थोरियम बन गया। अगर तो वो क्या हो रहा है, इस न्यूक्लियर का एक छोटा सा पार्ट टूट रहा है, लेकिन वो ओरिजिनल न्यूक्लियर एक अलग न्यूक्लियर में बन जा रहा है, अलग एलिमेंट बन जा रहा है। जैसे रामायण में शूर्पणखा की नाक काटी गई थी, लक्ष्मण ने जब उसकी नाक काटी तो शूर्पणखा विभीषण बन गई। ऐसा कुछ हो रहा है यहां पे। ये रही इस न्यूक्लियर की नाक, ये कटने के बाद ये भविष्य बन जा रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है यहाँ पे। और ये बड़ी ही हैरान करने वाली बात है। अगर आप देखो, सदियों से हम लोग नॉर्मल जो आपका मेटल्स हैं उसको गोल्ड में, सोने में चेंज करने की सोच, जिसको एल्केमी बोलते हैं, सदियों से हम लोग ये कोशिश किए जा रहे हैं। इनफैक्ट Newton जैसा आदमी, उसने भी बहुत को, इनफैक्ट सबसे ज्यादा टाइम उसने अपने एल्केमी में गुजारा था, सक्सेसफुल नहीं रहा था, लेकिन सदियों से हम लोग कोशिश किए जा रहे हैं, अब तक नाकाम रहे हैं और नेचर यहाँ पे ऑटोमेटिकली चुप चुप कैसे ही किए जा रही है। तब कुछ इंपॉर्टेंट बातें Alpha Decay के लिए। पहली बात अगर आप देखो, हमने बोला कि भाई Alpha Decay में क्या हो रहा है, हीलियम न्यूक्लियस वो बाहर आता है। तो हीलियम न्यूक्लियस में दो प्रोटॉन होते हैं और दो न्यूट्रॉन होते हैं, एटॉमिक नंबर दो, एटॉमिक मास चार। तो अगर किसी न्यूक्लियस में से इतना बाहर आ जा रहा है, मतलब उसका जो एटॉमिक नंबर एटॉमिक मास है इतने से घट जाएगा। तो दो इसका एटॉमिक नंबर है, चार इसका एटॉमिक मास है। तो जो ओरिजिनल न्यूक्लियाई था अल्फा एमिशन के बाद उसका एटॉमिक नंबर दो से घटना चाहिए और एटॉमिक मास चार से घटना चाहिए। तो ये Alpha Decay में ऐसा होता है। दूसरी बात, और वो है अल्फा पार्टिकल्स की खुद की प्रॉपर्टीज। ये जो हीलियम न्यूक्लियर निकल रहा है इसकी प्रॉपर्टीज। पहली बात ये कि भाई इनका मास बहुत ज़्यादा होता है। जो बाकी चीज़ें बाहर निकलती हैं Radioactivity में, Beta पार्टिकल्स और गामा, उसके मुकाबले में इनका मास काफ़ी ज़्यादा होता है। और होना भी चाहिए क्योंकि दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन्स हैं।
Alpha particle for example beta particle से अराउंड आठ हज़ार गुना ज़्यादा भारी होता है, तो उनका मास काफ़ी ज़्यादा होता है, भारी भरकम प्राणी है। और दूसरी बात यह कि इस पर चार्ज होता है, दो प्रोटॉन है तो इस पर टू ई चार्ज होता है, जितना इलेक्ट्रॉन पर चार्ज होता है उससे डबल इस पर चार्ज होता है। तो ये बहुत ज़्यादा हैवी पार्टिकल्स हैं और इनमें चार्ज होता है। और ये दो प्रॉपर्टीज की अल्फा पार्टिकल्स बहुत हैवी होते हैं, उन पर चार्ज होता है, ये दो बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं। नेक्स्ट कुछ वीडियोस में हम लोग इनको अलग नज़रिए से देखने वाले हैं, अल्फा बीटा गामा को आयनाइजिंग पावर और पेनिट्रेटिंग पावर के नज़रिए से, क्योंकि वो नज़रिया ही इन अल्फा बीटा गामा को या तो फ़ायदेमंद बनाता है या इनको बहुत नुकसानदेह बनाता है, डेंजरस बनाता है। और उस डिस्कशन में ये दो प्रॉपर्टीज़ बहुत यूज़ करने वाले हैं हम लोग। तो ये कहानी थी Alpha Decay की। अभी हम Beta Decay देखते हैं। तो Beta Decay अगर आप देखो, इसको हलवा समझ के एनसीईआरटी वालों ने आपके ट्वेल्थ के सिलेबस में डाल दिया है। Beta Decay एक बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड फिनोमिना है। शायद न्यूक्लियर सारी रिएक्शंस में Beta Decay सबसे कॉम्प्लिकेटेड है। इसमें तोता हाथी के साइज का अंडा देता है और वो Kabootar बन जाता है, और Kabootar भी वही करता है, <laughs> Kabootar भी हाथी के साइज का अंडा देता है और तोता बन जाता है। ऐसा कुछ होता है यहाँ पे, बहुत कॉम्प्लिकेटेड फिनोमिना है। लेकिन सिंस ये आपके सिलेबस में है तो जितना <laughs> बता सकते हैं बताने की कोशिश करेंगे हम। तो अब बात करते हैं Beta Decay की। तो Beta Decay दो टाइप की होती है, प्लस और माइनस। पहले माइनस की बात करते हैं। तो माइनस में जब कोई रेडियो एक्टिव न्यूक्लियर होता है, जब वो डिके करता है, टूटता है, तो वो इलेक्ट्रॉन एमिट करता है और साथ में इलेक्ट्रॉन एंटी न्यूट्रिनो, एक और सब एटॉमिक पार्टिकल है, वो एमिट करता है। इस पे बाद में आते हैं, पहले बात करते हैं इलेक्ट्रॉन की। क्वेश्चन ये है कि भाई न्यूक्लियर टूट रहा है तो उसमें से इलेक्ट्रॉन बाहर कहाँ से आ रहा है? अब देखो काफ़ी देर तक हमको चलता था कि भाई शायद न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, लेकिन बाद में पता चला कि भाई अंदर न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते। और बाद में पता चला कि भाई एक्चुअल डीके में क्या हो रहा है, माइनस में डीके में क्या हो रहा है, एक न्यूट्रॉन जो है वो कन्वर्ट हो रहा है, चेंज हो रहा है प्रोटॉन में। और इस कन्वर्जन के दौरान इस कन्वर्जन के दौरान आपके पास ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं वो निकल रही हैं। ये जो न्यूक्लियर न्यूट्रॉन का कन्वर्जन है प्रोटॉन में, या फिर प्रोटॉन का कन्वर्जन देखेंगे हम लोग प्लस में न्यूट्रॉन में, ये एक बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड फिनोमिना है। इसको आप पार्टिकल फिजिक्स को यूज़ किए बिना एक्सप्लेन नहीं कर सकते। तो हम इस Video में सिंपल इतना ही बोलेंगे कि भाई कन्वर्जन हो रहा है, न्यूट्रॉन का प्रोटॉन में कन्वर्जन हो रहा है माइनस के केस में। तो अब अगर एक न्यूट्रॉन जो है वो एक प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा है, इसका मतलब क्या है, जो आपका रेडियो एक्टिव न्यूक्लियर बनने वाला है डीके के बाद, उसमें एक प्रोटॉन ज़्यादा होगा, मतलब उसका Atomic Number जो है एक से ज़्यादा होगा। लेकिन न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन टोटल न्यूक्लियॉन का नंबर वो सेम है, तो इसका मतलब क्या है, जो एटॉमिक मास होने वाला है, एटॉमिक मास जो न्यूक्लियाई डीके के बाद बनने वाला है उसका सेम होने वाला है। तो माइनस में Atomic Number आपका एक से बढ़ जाता है, एटॉमिक मास जो है वो सेम रहता है। तो ये कहानी थी इलेक्ट्रॉन के एमिशन की। अब बात करते हैं जो Beta Decay Minus में दूसरा प्राणी निकल रहा है उसकी। तो दूसरा पार्टिकल जो यहाँ पे निकल रहा है वो है आपके पास इलेक्ट्रॉन एंटी न्यूट्रिनो। ये एक नया पार्टिकल होगा, इसको शायद आपने पहले कभी पढ़ा नहीं होगा।
पार्टिकल फिजिक्स के मुताबिक जो नेचर है वो 25 फंडामेंटल पार्टिकल से बनी हुई है। उनमें से एक फंडामेंटल पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो। ये इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो का एंटीमैटर पार्टिकल है, इसलिए इसका नाम है इलेक्ट्रॉन एंटी न्यूट्रिनो। तो दो कीवर्ड हैं यहाँ पे, फंडामेंटल पार्टिकल्स और एंटीमैटर। इन दोनों को देखते हैं। तो पहले बात करते हैं फंडामेंटल पार्टिकल्स। अगर आप देखो जितना भी हमने अब तक पढ़ा हुआ ट्वेल्थ में, उसके मुताबिक इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है ये फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं, सबसे छोटी ईंटें जिससे यूनिवर्स बना हुआ है। लेकिन जो हमारी अभी बेस्ट थ्योरी है नेचर को एक्सप्लेन करने की, जिसको हम स्टैंडर्ड मॉडल बोलते हैं, उसके हिसाब से प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है वो फंडामेंटल पार्टिकल नहीं है। इलेक्ट्रॉन फंडामेंटल पार्टिकल है, लेकिन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है फंडामेंटल पार्टिकल्स नहीं है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उससे भी छोटे पार्टिकल से बने जिसको क्वार्क्स बोलते हैं। क्वार्क्स ही नहीं, स्टैंडर्ड मॉडल के हिसाब से यूनिवर्स जो है वो 25 सब एटॉमिक पार्टिकल से बना हुआ है। इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो उनमें से एक है। Beta Decay Plus में इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो निकलने वाला है, इसमें इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो का एंटीमैटर पार्टिकल निकलेगा। तो अब बात करते हैं एंटीमैटर पार्टिकल क्या होता है। तो ये भी एक नया कॉन्सेप्ट होगा आपके लिए और काफी अजीब सा कॉन्सेप्ट है। स्टैंडर्ड मॉडल के हिसाब से जो 25 पार्टिकल्स हैं आपके फंडामेंटल पार्टिकल, उसमें से जो 12 पार्टिकल हैं, हर एक उस 12 पार्टिकल का एक जोड़ीदार पार्टिकल होता है जिसको हम एंटीमैटर पार्टिकल बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये आपका एंटीमैटर पार्टिकल है इस पार्टिकल का। तो खूबी इसकी ये होगी कि भाई ये जो एंटीमैटर पार्टिकल है इसका मास इस पार्टिकल के बराबर होगा, लेकिन बाकी सारी प्रॉपर्टीज इसके ऑपोजिट होंगी। For example positron beta decay plus में वो निकलने वाला है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन निकला, वहाँ पे पॉजिट्रॉन निकलेगा। तो पॉजिट्रॉन जो है वो इलेक्ट्रॉन का एंटीमैटर पार्टिकल है। तो पॉजिट्रॉन का मास इलेक्ट्रॉन के बराबर है, लेकिन उसका चार्ज जो है वो माइनस ही है। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन एंटी न्यूट्रिनो निकल रहा है वो इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो 25 में से एक फंडामेंटल पार्टिकल है, उसका एंटीमैटर पार्टिकल है। अब एक बड़ी सरप्राइजिंग बात एंटीमैटर पार्टिकल ये होती है कि भाई ये आपको नेचर में अकेले नहीं मिलेंगे, ये हमेशा अपने जोड़ीदार की तलाश में रहते हैं। जब जोड़ीदार इसका मिलता है उसके साथ जोर से जफ्फी मारते हैं और फना हो जाते हैं, तबाह हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, एनर्जी बन जाते हैं। <laughs> तो ये एक सनकी प्राणी है जो अपने आशिक की तलाश में रहता है। आशिक मिला, जफ्फी मारी और बहुत ऊंचे पर्वत से नीचे कूद गए। तो ये कहानी थी Beta Decay Minus की। आपके पास एक इलेक्ट्रॉन निकलता है Beta Decay में, एक इलेक्ट्रॉन एंटी न्यूट्रिनो निकलता है, और जो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियस बनता है डीके के बाद उसका Atomic Number एक से बढ़ता है और एटॉमिक मास सेम रहता है। अब देखते हैं Beta Decay Plus को। तो अब अगर आप कंफ्यूज हो गए इतने सारे पार्टिकल का नाम सुन के, नए नए कॉन्सेप्ट लाइक एंटीमैटर सुन के, तो इसमें आपकी गलती नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने पहले बोला कि Beta Decay जो है ये बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। तो मैंने क्या किया, आपको थोड़ी मदद करने के लिए मैंने एक छोटी सी एक मिनी प्लेलिस्ट बनाई है पार्टिकल फिजिक्स के ऊपर, जिसमें हाई लेवल पे आपको पार्टिकल फिजिक्स के बारे में और उन पार्टिकल्स के बारे में थोड़ा थोड़ा बताया जाए।
तो आप देखिए, अगर आपको ढंग से समझने का Beta Decay तो आप उस प्लेलिस्ट को देखिए, आपको मदद करेगा। अगर आपको सारी प्लेलिस्ट नहीं देखनी लेकिन उसमें आप एटलीस्ट तीन Video देखिए। आप पहले दो Video जिसमें हमने इंट्रोडक्शन दिया है पार्टिकल फिजिक्स में, और उसमें एक और Video होगा प्लेलिस्ट में लेप्टॉन के ऊपर, क्योंकि जो Neutrinos हैं ये लेप्टॉन्स हैं। तो तीन Video देखिए आप, शायद आपको मदद करे। तो Beta Decay में जब आपका रेडियो एक्टिव न्यूक्लियर डिके करता है तो वो एक पॉजिट्रॉन पॉजिट्रॉन एमिट करता है और एक इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो एमिट करता है। पॉजिट्रॉन इलेक्ट्रॉन का एंटीमैटर पार्टिकल है, तो जितना मास इलेक्ट्रॉन का उतना ही मास इस पे है, लेकिन इलेक्ट्रॉन जितना पॉजिटिव चार्ज है। और इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो 25 फंडामेंटल पार्टिकल्स में से एक जो हमने पार्टिकल बोला था वो है। इलेक्ट्रॉन एंटी न्यूट्रिनो ये वाला इसका एंटीमैटर था। जैसे देख सकते हैं कि भाई यहाँ पे इसका <laughs> एंटीमैटर पार्टिकल निकल रहा है और यहाँ पे इसका एंटीमैटर पार्टिकल निकल रहा है। और अगेन इसकी तरह ये वाले पार्टिकल कहाँ से आ रहे हैं? यहाँ पे एक न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा था और पार्टिकल्स निकल रहे थे। यहाँ पे एक प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट होगा और ये दो पार्टिकल निकलेंगे। तो यहाँ पे अब अगर एक प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब Atomic Number जो है इसका एक से कम हो जाएगा, लेकिन प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कन्वर्ट हो रहा है, नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन सेम रहने वाला, एटॉमिक मास जो है वो सेम रहने वाला है। तो ये है आपका Beta Decay Plus. तो आगे बढ़ने से पहले दो शब्द पॉजिट्रॉन पर और पॉल डिराक पे। एंटीमैटर का जो कॉन्सेप्ट है वो पॉल डिराक ने निकाला था, पॉजिट्रॉन की प्रिडिक्शन भी पॉल डिराक ने की थी। पॉल डिराक ट्वेंटी सेंचुरी के एक बहुत महान फिजिसिस्ट थे, क्वांटम मैकेनिक्स के फाउंडिंग फादर्स में थे वो। दुख की बात यह है कि ज़्यादा लोग उनको जानते नहीं हैं, लेकिन वो बहुत तगड़े फिजिसिस्ट थे। मेरे हिसाब से आइंस्टाइन के टक्कर के फिजिसिस्ट थे वो। लेकिन वो काफ़ी अलग थे, उनका जीने का तरीका काफ़ी अलग था, वो ज़्यादा किसी से घुलते मिलते नहीं थे, सोशल नहीं थे, बात बहुत कम करते थे वो। उनके बचपन में उनके कुछ इश्यूज थे अपने फादर के साथ, और उस उन्होंने काफ़ी हद तक डिसाइड किया उनका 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 जो नेचर था, उनका जो बिहेवियर था, जो उनकी पर्सनैलिटी थी। लेकिन उसके बावजूद ही बहुत ही महान फिजिसिस्ट थे। इनकी जो जीवन की कहानी है काफ़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। आ, इनकी एक बायोग्राफी आई थी द स्ट्रेंजेस्ट मैन। मैंने जितनी भी बायोग्राफीज पढ़ी हैं साइंटिस्ट लोगों की, फिजिसिस्ट लोगों की, ये वन ऑफ द बेस्ट है। अगर आपको मौका मिले तो आपको पढ़ना चाहिए इनकी लाइफ के बारे में। तो अब बात करते हैं Gamma Decay. तो Gamma Decay जो है वो अल्फा और बीटा से बहुत अलग है, क्योंकि यहाँ पे एटम में न्यूक्लियर की नाक नहीं कटती है और वो Alpha Beta की तरह अपना मुंह छुपा के नहीं घूमता है। इसमें जो न्यूक्लियर होता है वो एक हायर एनर्जी लेवल से नीचे वाले एनर्जी लेवल में मूव करता है, और जितना एनर्जी का डिफरेंस है उतने एनर्जी की हाई फ्रीक्वेंसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वो एमिट करता है, जिसको हम गामा रेज बोलते हैं। अगर आपने कभी एक्सरे करवाया होगा या फिर कभी एयरपोर्ट सिक्योरिटी में से गुजरे होंगे तो जो रेज वहाँ पे यूज़ करते हैं उस तरह की रेज होती हैं, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी होती है, लेकिन उसी तरह की रेज है। जैसे एक्सरे आपको दिखती भी नहीं है, इस तरह से गामा रेज भी आपकी बॉडी से निकल के चली जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा।
राइट। सबसे इंपॉर्टेंट बात गामा रेज में नोट करने वाली है कि भाई यहाँ पे जो न्यूक्लियर होता है वो चेंज नहीं होता डीके के बाद, यहाँ पे न्यूक्लियस सेम रहता है। अल्फा और बीटा में न्यूक्लियस चेंज हो रहा था, यहाँ पे न्यूक्लियस चेंज नहीं होता, खाली वो एक हायर एनर्जी लेवल से नीचे वाले एनर्जी लेवल में मूव करता है। ऐसे हो गया कि भाई एक बंदा है जिसको छींक है, उसने जोर से छींक मारी, राइट, वो थोड़ी एनर्जी रिलीज कर दी, तो छींक ही मार रहा है यहाँ पे एटम, <laughs> उसकी नाक नहीं कट रही है, न्यूक्लियर की नाक नहीं कट रही, न्यूक्लियर यहाँ पे छींक मारता है, थोड़ी एनर्जी निकलती है और न्यूक्लियर सेम ही रहता है। तो अब इस एग्जाम्पल में आपका न्यूक्लियर जो है वो खाली गामा रेज एमिट कर रहा है, तो ऐसा नहीं कि गा, गामा रेज हमेशा ऐसे एमिट होती हैं। इनफैक्ट हर एक न्यूक्लियर रिएक्शन में, ऑलमोस्ट हर एक न्यूक्लियर रिएक्शन जो होती है उसमें गामा रेडिएशन बाय डिफॉल्ट निकलती रहे। <laughs> न्यूक्लियर अनस्टेबल न्यूक्लियर को सर्दी हमेशा लगी रहती है, तो छींके छींके मारता रहता है पीछे आहिस्ता आहिस्ता। आप अल्फा एमिशन ले लो, बीटा एमिशन ले लो, कोई भी रिएक्शन ले लो, मोस्टली गामा रेडिएशंस निकलती रहती हैं उसमें से। जस्ट सिंप्लिसिटी के लिए हम लोग जब रिएक्शन लिखते हैं तो उसमें लिखते नहीं है, लेकिन मोस्टली बिहाइंड द सीन थोड़ी बहुत गामा रेडिएशंस निकलती रहती हैं। तो फाइनली इन डिकेज को हम एनर्जी के नजरिए से देखते हैं और किस्सा खत्म करते हैं इन सबका। और अब देखो न्यूक्लियर डिकेज में बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है। फॉर एग्जाम्पल जो हमने अल्फा एमिशन देखा था, यूरेनियम का थोरियम में बनना और एक Alpha particle एमिट करना, इसमें आप इजीली पता कर सकते हो कि भाई कितनी एनर्जी रिलीज हो रही होगी। सिंपल मास डिफेक्ट का कॉन्सेप्ट यूज करो और वो एनर्जी कैसे रिलीज होगी इनकी काइनेटिक एनर्जी में, और आप पता कर सकते हो इजीली हीलियम जो Alpha particle होगा उसकी अगर आप कैलकुलेशन करो तो अराउंड साढ़े चार मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगी और इस थोरियम की around point zero seven two million electron, तो ऑलमोस्ट पाँच एक एटम यूरेनियम का डीके होता है, Alpha particle एमिट करता है, तो अराउंड पाँच पाँच मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट रिलीज होने वाली एनर्जी। तो अब अगर आप देखो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है वो एनर्जी का एक बहुत बड़ा यूनिट नहीं है, लेकिन एटॉमिक लेवल पे पाँच मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट बहुत ज़्यादा एनर्जी है। और जैसे आपको आइडिया देने के लिए जो नॉर्मल केमिकल रिएक्शन होती है आपके, फॉर एग्जाम्पल कोयले का जलना फलना, पर एटम केमिकल रिएक्शन में अराउंड पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी रिलीज होती है। यहाँ पे ऑलमोस्ट पाँच मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो रही है, यहाँ पे पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो रही है। खाली फर्क एम का है यहाँ पे, <laughs> लेकिन इस एम ने वाट लगा देता है। दस लाख गुना, ऑलमोस्ट दस लाख गुना ज़्यादा एनर्जी है यहाँ पे। अगर आपके पास दस रुपये हैं और अगर मैं बोलूँ कि भाई आपके दोस्त के पास दस लाख गुना ज़्यादा पैसा है, उसके पास एक करोड़ रुपया होगा। अब आपके पास दस रुपये हैं, आपके दोस्त के पास एक करोड़ रुपया होगा। अब देख सकते हैं कि भाई आपका दोस्त कितना ज़्यादा आपसे अमीर है। सेम सिचुएशन यहाँ पे है, दस लाख गुना ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है। तो अब एनर्जी में इतना ज़्यादा फर्क है, यहीं से लोगों को चमका था भाई इतनी एनर्जी निकल रही है यहाँ पे, कुछ कर सकते हैं इसका हम लोग। और वहाँ से फिशन और उसके बाद जो आपका चेन रिएक्शन है वहाँ चालू हुआ था, और एटम बॉम्ब्स, न्यूक्लियर रिएक्टर सब यहाँ से चालू हुए हैं। तो ये कहानी थी Alpha Beta Gamma Decay की। नेक्स्ट Video में हम लोग Beta Decay को थोड़ा डिटेल में देखने वाले हैं कि भाई प्रोटॉन न्यूट्रॉन में कैसे कन्वर्ट होता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कैसे कन्वर्ट होता है, और कैसे जो पार्टिकल्स निकलते हैं वो कैसे निकलते हैं। आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन आप में से कुछ लोग अगर इंटरेस्टेड हैं तो उसको देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, लेकिन जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई न्यूक्लियर चैप्टर को अच्छी तरह समझने के लिए न्यूक्लियर प्लेलिस्ट को, सारे के सारे वीडियोस को सीक्वेंस में देखिए। ऑलराइट, तो आज के लिए बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच, शुक्रिया।